है है लो दोस्तो स्वागत है आपका उमारे चनल पर इस बीडियो में हम देखेंगे मंडे के लिए श्टक्स कि मंडे के लिए कौन-कौन से श्टक्स हैं जिनमें हम इंडराडे और स्विन्ग 3D के लिए ट्रेड़ ले पाएं और हम देखेंगे कि उनके पीछे का logic क्या है तो चलिए वीडियो को start करते हैं दोस्तो सबसे पहला stocks है Dijon techno दोस्तो आप इस stocks को देखोगे आप यहाँ पर देखोगे यह 44 moving average है आप यहाँ से देख सकते हो यहाँ पर यह 44 moving average है 44 moving average पर इसने green candle बनाई है और आगर आप यहाँ पर देखो जो 44 moving average का safe है यहाँ से राइजिंग हो चुका है आप इसने राइजिंग 44 moving average पर green candle बनाई है तो Monday को market open होने के बाद अगर यह stocks अपनी इस green candle के हाई के ऊपर निकलता है तो फिर इस stocks में हम swing trading के लिए trade ले सकते हैं इस candle का हाई है इस candle का हाई है 3709 तो यह अगर इस यहाँ पर हमारे सामने एक resistance भी है तो इस resistance तक भी हम अपने target रख सकते हैं तो आप इस stocks को अपनी बचलिस्ट में एड करके रखिएगा अगला stocks है दोस्तों आप इस stocks को भी देखोगे यह भी 44 rising moving average पर इस ग्रिन के लिक साथ कर रहा है आप यहाँ पर देखोगे moving average यहाँ पर आप देखोगे दीर दीर नीचे आया यहाँ से इसका साई rising होनी लगा है और इस जो green candle बननी है इस green candle पर मैंने आपके लिए message भी डाला था कि यहाँ पर लुपीन में 44 rising moving average पर इस ग्रिन केंडल बनाई है उस दिन वीडियो क्रियेट नहीं कर पाया था तो मैंने आपके लिए पोस्ट में बता दिया था कि यह इस ट्रॉक्स है जो 44 rising moving average पर ट्रेड कर रहे हैं तो अगर आपने इस candle पर अभी ट्रेड नहीं लिया है तो अभी जह अच्छा momentum दखाई दे सकता है तो आप इस ट्रॉक्स को भी अपनी बश्टिस में एड कर सकते हो अगला स्टॉक्स है M&M Finance दोस्तों आप इस ट्रॉक्स को देखोगे तो इस ट्रॉक्स में रगुलर गरावट है यहाँ पर इसने 44 बनाई है तो अगर मंडे के दिन मार्केट ऑपन होने के बाद यहाँ पर हमाज लिए ग्रिन केंडल मिलती है तो फिर इसमें भी आपनी बश्टिस में एड कर सकते हो इस अपते में मंडे के तिन हमाज लिए मालूम चड़ जाएगा कि इस ट्रॉक्स में हमाज लिए ट्रेल मिल रहा है यागर यहाँ से नीचे डेगूलर डाउंटर्ड में जाता है तो फिर इसमें अपने ट्रेल को अवोइड कर देंगे और अगर यहाँ पर एक ग्रिन जाए ब्रेकाउट मिला यहाँ पर एक दिन पॉज लिया और वहीं पर अगर हमाज लिए बिग्डिन केंदर मिलती है तो फिर इस ट्रॉक्स में हमाज लिए एक अच्छा टार्गेट मिल सकता है तो आप इस ट्रॉक्स को भी अपनी बजल स्मेर कर सकते हो अगला स्ट्रॉक के बाद send नीचे जाने के बाद जहाँ पर इसने आ garlic लिया था आप यहाँ पर लिया की अपर वही कि लिया फिर से नीचे आए फिर से उसी प्न्ट पर रिच्ट्रशनिज लिया और अब इस बिरे काूट दिया है कि अहाँ आपके लिए यहां पर एक प्राय उत्kar आ झाठा उपर गया फिर से नीचे इंय तो इसका जोंसी यह निचा विकल्ट के दिया है तो मंडे के दिन अपर साघinky Metam की तरीक करते है यहां पर इस अपूमेंटम noise किस तरीके लोगा आप दिक सकते हैं यहां पर इस तरीके को सकता कि इसने ब्रेकाट दिया। दो या तीन तोड़ा सा उपर जाए। आपके लिए इस क्यिक्स िस तरीक़ का मुवेंटम दखाया दे सकता है। दो या तीन एक जा सकता है या थोड़ा सा रेटरिश्मेंट लेने के बाद फिर से रखाई दे सकता है यहां से रखाई जा सकता है यहां पर दोनुव सेनेडियों मैंने आपके लिए बता है तो आप इस एक्टेस्ट को भी अपनी पैस्स में कर सकते हो आगला पर इस ने रेट केंडल बनाई उसके बाद ने फिर से दो रेट केंडल बना दी है यहने कि ना तो यह 44 तो मार्केट नीचे आता है यह तो हमने अपसाइट के इस ट्रक्स देखे कि अगर यहां से मार्केट ऊपर जाता है तो हम बायंग के लिए टेट ले सकते हैं अगला इस ट्रक्स साब अवर अगर साथ 208 रुपए के आसपास तो पर इसमें हमाई लिए एक बिग रेट केंडल घड़ी होती ही दखाई दे सकती है जैसे आप यहाँ पर देखो कि यहाँ पर इसने रेट केंडल बनाई थी उसके बाद यहाँ पर हमाई लिए बिग रेट केंडल मिली लगवाग डाय तीर परस से नकलता है एक स्ट्रोक्स और था याद नहीं आरा मिले लिए एच सीयल टेकनलोजी टेकनलोजी अगर आप इस स्ट्रोक्स को भी देखोगे तो यह भी फुट्टी फॉलेंग मुविंग एवरेज पर रेट केंडल के साथ ही टेड़ कर रहा है आप यहाँ पर देखोगे सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसी तरह जी वीडियो देखने के लिए आप मारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं धन्यवाद